Hello everyone, welcome to my YouTube channel Srijan Navachar. मैं अर्चना शुक्ला कक्षा चार की गणित के पुस्तक Ank jagat की karynpustika का पार्ट चौदह दशमलव का प्रयोग लेकर आई हूँ। तो यहाँ देखिए, मीटर, सेंटीमीटर, मीमी को जानो और खाली स्थान भरो। आपको पहले जानना है फिर खाली स्थान भरना है। तो यहाँ देखिए, एक मीटर सौ सेंटीमीटर एक सेमी यानी दस मीमी, तो यहाँ पर आपको दिखाया गया है। अब अगर यहाँ तिरसठ मिमी को अगर हमको बटे में अगर दर्शाना है भिन्न में तो तिरसठ बटे दस सेंटीमीटर, और अगर इसको दशमलव में परिवर्तित करना है तो छः दशमलव तीन लिखा जाएगा। अगर यहाँ दस है तो एक संख्या के बाद दशमलव लगता है। यहाँ देखिए, इसको पहले हम इस रूप में लिखेंगे और फिर दशमलव में ऐसे बदलेंगे, फिर यहाँ पर सेम वही चीज़, फिर आगे भी हम एक और यहाँ सिखाया गया है, पहले एक हल करके दिखाया जाता है, उसके आधार पर आपको कहा जाता है कि समझिए और करिए। यहाँ पर आप देखिए इस प्रकार से, और यहाँ पे भी इस प्रकार से लिखा जाएगा। यहाँ इसको हल कर दिया गया है। आगे देखें, यहाँ हल करके दिखाया गया, जब सौवां भाग आएगा तो ये हमेशा ध्यान रखिए कि यहाँ एक ज़ीरो था तो एक संख्या के बाद दो ज़ीरो है तो दो संख्या के बाद दशमलव लगाया जाता है। दशमलव वाला वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उस लिंक को ज़रूर जाकर देखें तो आपको ये बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। देखिए कि मी, मी को जानो और खाली स्थान भरो। तो यहाँ पर बताया गया है कि पचास मी यानी पचास बटे एक हज़ार। तो यहाँ पर देखिए तीन ज़ीरो आया तो एक दो तीन, तीन के बाद ही आपका दशमलव लगेगा। ये आपको ध्यान रखना है, फिर उसके आधार पर बहुत आसान हो जाएगा करना। फिर यहाँ देखिए आपको हमेशा आपको यहाँ एक दो तीन संख्या दिखेगी, एक दो तीन ज़ीरो। बहुत आसान तरीके से उस वीडियो में मैंने समझाया है कि मम्मी ने दिया एक लड्डू की परमिशन, दो लड्डू की परमिशन या तीन लड्डू की परमिशन। ज़रूर देखिए, यहाँ पूरा आपको हल करके दिखा दिया गया है यहाँ तक, उसके आधार पर आप कर लें। यहाँ देखिए आपको क्रिया में बदलो, सात सौ ग्राम, सात सौ बटे एक हज़ार किलोग्राम। फिर यहाँ आपको देखिए उसी आधार पर करना है। आगे भी वैसे ही करके दिखा दिया गया है।
आप समझें और करें। यहाँ पूरा हल कर दिया गया है, उसके आधार पर आप सब कर लें और इस वीडियो को एक बार ज़रूर देखें, ये बहुत आसान हो जाएगा। अब यहाँ देखिए, लीटर और मिलीलीटर को लीटर में लिखो। पाँच लीटर सात सौ तीस मिलीलीटर, तो इसको पाँच एक पूर्ण संख्या है, फिर सात सौ तीस बटे हज़ार लीटर, और फिर आपको इसको लीटर में बदलना है। देखिए सारा जितना भी है यहाँ पर सवाल सब हल कर दिए गए हैं, उसके आधार पर आप करते हुए चलें। पूरा यहाँ हल आपको दिखा दिया गया है, करके दिखा दिया गया है। सही उत्तर वाले को काला करो। अब रंगीन भाग को प्रदर्शित भिन्न, आप देखिए यहाँ पर ये पूरा इसका आधा है, एक बटे दो, दो बटे तीन सरलतम रूप आपको लिखना है। फिर तीसरा देखिए, फिर चौथा देखिए, फिर यहाँ पांचवा, छठा, सातवां, ये पूरा करके दिखा दिया गया है।